जब मनीष सिसोदिया जेल से बाहर आए तो पार्टी कार्यालय पहुँचे। पार्टी कार्यालय पहुँचने के बाद उन्होंने अपने पार्टी के कार्यकर्ताओं को संबोधित किया और संबोधित करते हुए उनके भाषण ने BJP की नींद को हराम कर दिया। भी उनके भाषण में BJP को लेकर ऐसी ऐसी पोल खोल डाली कि अब BJP के नेता काट ढूंढ रहे हैं, लेकिन उन्हें मनीष सिसोदिया के भाषण की काट मिल नहीं पा रही है। एक एक करके हर बात का जिक्र करेंगे। मनीष सिसोदिया ने सबसे पहले यह कहा कि अगर BJP पार्टी इतनी ही ईमानदार है और अगर उनकी सरकारें इतनी ईमानदारी के साथ काम कर रही हैं तो वो अपनी सरकारों के काम क्यों नहीं गिनवाते। अगर BJP जिन जिन राज्यों में सरकार में है, अगर वहाँ की सरकारों के काम ईमानदारी से गिनवाए या अगर ईमानदारी से उनकी उन सरकारों ने काम किया है तो उन्हें फिर विपक्ष को जेल में डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और उन्होंने कहा कि यह खुला चैलेंज है कि अगर वो इतनी ही हिम्मत रखते हैं तो आम आदमी पार्टी की सरकार के साथ अपनी किसी भी राज्य की सरकार का डेटा और काम आकर उसका मिलान कर ले, सच्चाई उन्हें खुद ही पता लग जाएगी। और उसके बाद मनीष सिसोदिया ने एक एक करके BJP पर हमला बोलना शुरू कर दिया और सबसे ज्यादा बार उन्होंने अपने भाषण में तानाशाह शब्द का इस्तेमाल किया। तानाशाह शब्द का इस्तेमाल करते हुए उन्होंने यहां तक कह दिया कि हम देश से तानाशाही को भगा कर रहेंगे, लेकिन तानाशाह को भगाएँगे नहीं, उसको हम अपने साथ रखेंगे, उसको हम सुधारेंगे और उसको हम अच्छा इंसान बनाकर रखेंगे। सबसे बड़ी बात उन्होंने अपने भाषण में यह भी कही कि आप BJP पार्टी दूसरी पार्टियों को तोड़ने में एक्सपर्टीज रखती है और उन्होंने कहा कि जिन जिन पर वो आरोप भ्रष्टाचार के लगाते हैं उन्हीं को वो अपने साथ मिला लेते हैं और उन्हीं को फिर ईमानदार ईमानदार कहते हैं। लेकिन याद रहे कि जो लोग उनके साथ हैं और जो इस समय पर खुश हैं, नंबर उनका भी आएगा। और जिसको लेकर उन्होंने कहा कि भ्रष्टाचार की बात BJP को नहीं करनी चाहिए, उन्होंने कहा और साथ ही अपनी पार्टी के कार्यकर्ताओं से नारे भी लगवाए कि भ्रष्टाचार का एक ही काल, वो है केजरीवाल। सबसे पहले आप मनीष सिसोदिया के इस बयान को सुनिए और उसके बाद उस पर हम बात करेंगे।
ईमानदारी का प्रतीक बन गया पूरे देश में। और भारतीय जनता पार्टी इतनी अपने आप को कहते हैं दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी होने के बावजूद एक राज्य में एक उदाहरण नहीं पेश कर पाई कि उस राज्य में काम ईमानदारी से हो रहा है और काम, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी की जो एक्सपर्टीज अभी संजय भाई ने बताई, उनमें एक शामिल है कि दूसरी पार्टी के कार्यकर्ताओं को और नेताओं को तोड़ने के, दबा के, धमका के, सामदान दंड भेद करके, जेल में भेजने की धमकी देके, जेल में भेज के, उनके हमले करवा के, उनको धमकी करवा के, एकमात्र एक्सपर्टीज किसी पार्टी ने पाई है तो वो भारतीय जनता पार्टी है। लेकिन उसके बावजूद आप टिके रहे, एक एक आदमी टिका रहा, एक एक आदमी झुका नहीं, टूटा नहीं, एक एमएलए कैसे सारे खड़े हैं। मैं जानता हूं किस किस के ऊपर क्या क्या दबाव नहीं था और क्या क्या नहीं होगा और क्या क्या धमकियां नहीं आ रही थी, लेकिन उसके बावजूद बेबाकी से खड़े रहे, सीना तान के खड़े रहे। उस सीने तने हुए सीने को मैं सलाम करता हूं आप लोगों को, आप डटे रहे। और आज देखिए मजे की बात, अब तो दुश्मन भी इस बात को मानने लगा है कि यार इन आम आदमी पार्टी वालों में कुछ तो मिट्टी है, जो सत्रह सत्रह महीने छह छह महीने जेल में रह जाते हैं इनके नेता, उसके बावजूद ना झुकते हैं ना टूटते हैं, किसी मिट्टी के तो बने हैं। ये उस मिट्टी के बने हैं, मैं बताता हूं, ये उस मिट्टी के बने हैं भारतीय जनता पार्टी वालों, जिस मिट्टी पर भगत सिंह का पसीना की बूंदें गिरी हुई हैं, जिस मिट्टी पे गांधी ने गोली खाई थी, जिस मिट्टी पे भगत सिंह के पसीने की बूंदें गिरी हुई हैं, जिस मिट्टी पे खड़े होके बाबा साहब ने तुम्हारी जैसी लोगों की ताकतों के, उस वक्त की ताकतों के जुल्म झेले थे, उस मिट्टी से ये बने हुए हैं। इनको तुम्हारी तोता मैना क्या तोड़ पाएंगे, ये तुम्हारे सीबीआई और ईडी क्या तोड़ पाएंगे इनको। मनीष जी सत्रह महीने बाद आ रहे हो, दो दिन के लिए रेस्ट पे चले जाना। मैंने कहा यार जेल के बाहर कदम रखने के बाद पहला हाथ जिस कार्यकर्ता ने पकड़ा था और रात को घर तक जो दूर खड़ा था केवल देख के गया है, वो उम्मीद लगा रहा है कि मेरा मनीष सिसोदिया मेरा भाई बाहर आ गया है, और मैं कहूं नहीं मैं तो छुट्टी जा रहा हूं यार, नहीं, खून पसीना बहाने के लिए बाहर आया हूं, छुट्टियां मनाने के लिए नहीं। एक एक दिन जो संजय भाई ने नारा दिया है कि इनकी जमानत जब्त कराएंगे, आज से और अभी से लग रहे हैं, और BJP वालों ढूंढते रह जाओगे कहां गई वोटें।
मनीष सिसोदिया ने इसमें यह कहा कि BJP की जो एक्सपर्टीज है वो पार्टी तोड़ने में है, लेकिन इसके बाद जो उन्होंने कहा वो सबसे बड़ी बात है। और उन्होंने कहा कि जब मैं जेल से बाहर आया तो मुझसे कुछ लोगों ने कहा कि आप सत्रह महीने के बाद जेल से बाहर आए हैं, एक दो दिन घर पर आराम कर लीजिए, उसके बाद काम पर लगेंगे। तो उन्होंने कहा कि मैं छुट्टी मनाने के लिए नहीं आया हूं, उन्होंने कहा कि हम अब इस मिशन पर लगेंगे और तानाशाही को खत्म करेंगे। और साथ ही उन्होंने कहा कि यह दावा है कि जब आप और हम मिलकर काम करेंगे तो BJP वाले वोट ढूंढते रह जाएंगे और उन्हें वोट हाथ नहीं लगेगा। और उन्होंने इसी को लेकर सिर्फ अपनी बातों में उन्होंने किसी एक वर्ग की बात नहीं की, बल्कि उन्होंने अपने इस पूरे भाषण में लगभग लगभग सभी वर्ग को शामिल कर लिया। उन्होंने कारोबारियों का भी जिक्र कर दिया, उन्होंने युवाओं का भी जिक्र कर दिया, उन्होंने जिन राज्यों में चुनाव होने हैं यानी कि महाराष्ट्र, हरियाणा और झारखंड और जम्मू कश्मीर, उन सब की भी बात कर ली, महिलाओं की भी बात कर ली और साथ ही साथ उन्होंने किसानों की और बेरोजगारों की भी बात कर ली। और किस तरह से उन्होंने अपने भाषण में इन सभी बातों को पिरोया है वो भी हम आपको बताएंगे। सबसे पहले उन्होंने बात की जब विकसित भारत के बनने की, तो उन्होंने कहा कि बिना शिक्षा के किसी भी कीमत पर किसी भी राष्ट्र को आप विकसित नहीं बना सकते। और इसी को लेकर उन्होंने सरकार पर हमला बोल दिया और उन्होंने कहा कि हमें जेल में सिर्फ इसलिए डाला गया क्योंकि हम दिल्ली और दिल्ली वालों का विकास कर रहे थे, हम उन्हें अच्छी शिक्षा दे रहे थे, हम उन्हें अच्छे स्वास्थ्य के लिए अच्छी सुविधाएं दे रहे थे, हम उनके लिए रोजगार दे रहे थे और इसीलिए हमें जेल में डाल दिया गया।
रहा हूं कि भारतीय जनता पार्टी को अगर लगता है कि मनीष सिसोदिया को जेल भेजने के बाद वो दिल्ली की शिक्षा क्रांति को रोक के लगा, लगा देंगे, तो वो गलती कर रहे हैं, वो भूल कर रहे हैं इस बात की। दिल्ली के हर गरीब आदमी को, और ये इलेक्शन का ऐलान कर रहा हूं, दिल्ली के हर गरीब आदमी को बेहतरीन शिक्षा देके उसको समाज की मुख्य धारा में लाने का सपना पूरा करने के लिए हम अपनी जान भी दे देंगे। तुम जेल की क्या बात करते हो यार? तुम जेल से डराते हो, हम जान देने के लिए तैयार हैं। बच्चों की एजुकेशन के लिए, नौकरी के लिए और स्वास्थ्य के लिए तो हमारी ये कई जिंदगियां भी कुर्बान हो जाएं तो कम है यार। आप हमें जेल से डराते हो? नहीं डरेंगे।
तो मनीष सिसोदिया ने जब इस बात का जिक्र किया कि वो गीता लेकर जेल में पहुंचे थे, तो यानी कि उन्होंने अपने हिंदू वोटर को साधने की कोशिश की। जब उन्होंने विनेश का जिक्र किया और उन्होंने कहा कि एक हमारे छोटे से गांव से आने वाली लड़की जो पूरे देश का परचम विदेशों में लहरा देती है, लेकिन उसे जंतर मंतर पर पुलिस से घिसटवाया जाता है, और जब वो कहती है कि प्रधानमंत्री साहब आपके एक नेता ने हमारे साथ बदतमीजी की है, तब वो चुप हो जाते हैं। यानी कि विनेश का जिक्र करके उन्होंने खिलाड़ियों के साथ-साथ महिला सुरक्षा का मुद्दा भी उठा दिया।
और साथ ही जब उन्होंने शिक्षा नीति को लेकर बात की और उन्होंने कहा कि आप पूरे हिंदुस्तान को छोड़िए, पूरी दुनिया में देख लीजिए, और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि आप पूरी दुनिया में इसको भी देखना कि किस तरह से राष्ट्र विकसित बने हैं। बिना शिक्षा नीति के, बिना अच्छी हेल्थ सुविधाओं के कोई भी राष्ट्र विकसित नहीं हो सकता है। और यही काम हम और हमारी सरकार कर रही थी। यानी कि उन्होंने सीधे तौर पर युवाओं को साधने की कोशिश की है और उन्होंने युवाओं के इस मुद्दे को उठाकर देश के हर युवा की नब्ज को पकड़ने की कोशिश की कि शिक्षा है तो अच्छा है, शिक्षा है तो आप बेहतर राष्ट्र बनाने में एक अहम भूमिका निभा सकते हैं। अगर अच्छी हेल्थ सुविधाएं हैं तो आप एक बेहतर और स्वस्थ राष्ट्र बनाने में अहम भूमिका निभा सकते हैं। और इन्हीं बातों का जिक्र अपनी बातों में मनीष सिसोदिया ने किया।
खूब गीता पढ़ी मैंने। उसके अलावा मैंने दुनिया भर की एजुकेशन की बुक्स पढ़ी, अमेरिका में, फ्रांस में, जापान में, india में भी कहाँ एजुकेशन पे क्या काम हुआ, खूब पढ़ा मैं। कम से कम सौ सवा सौ बुक्स तो मैंने एजुकेशन के बारे में पढ़ी, दुनिया की एजुकेशन सिस्टम के बारे में। और मैंने एक चीज जानी दोस्तों, और मेरा इरादा और फर्म होता गया, आप और हम तो पहले से ही उस पर यकीन करते हैं, हम मेरा यकीन वहां पक्का होता गया कि भारत को दो हज़ार सैंतालीस तक अगर विकसित राष्ट्र बनाना है तो एक एक बच्चे के लिए शानदार सरकारी स्कूल उपलब्ध कराए बिना कोई रास्ता नहीं है भारत को विकसित राष्ट्र बनाने का। सत्रह महीने में उससे पहले कि अपने काम, आप सबके काम और इस अध्ययन चिंतन मनन के बाद लेके लौटाऊं और कुछ दुनिया के बारे में सोच समझ के लौटाऊं कि अगर भारत को विकसित राष्ट्र बनाना है तो देश के एक एक बच्चे के लिए शानदार सरकारी स्कूल और जहां प्राइवेट है उनकी प्राइवेट स्कूलों की फीस कंट्रोल में रखो। इसके अलावा विकसित राष्ट्र बनाने का कोई राजमार्ग नहीं है, कोई रास्ता नहीं है। और अगर कोई आदमी कहता है, अगर कोई आदमी कहता है कि मैं शिक्षा की बात किए बिना भारत को विकसित राष्ट्र बनाने की बात कर लेता हूं, तो जुमलेबाजी होगा वो।
इन बातों के साथ साथ उन्होंने अपने पूरे भाषण में सबसे ज्यादा शब्द का इस्तेमाल किया, वो शब्द है तानाशाह। और उन्होंने तानाशाह शब्द का इस्तेमाल करते हुए ये कहा कि जब मैं रिहाई से पहले जेल में था और जेल में जब मैं टीवी देख रहा था और मुझे पता लगा कि मेरी रिहाई का ऑर्डर हो चुका है, तो उन्होंने कहा कि मैंने तारीख देखी, तारीख थी 9 अगस्त, यानी कि इसी दिन भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी। मुझे समझ नहीं आया कि आखिर इस शुभ दिन के दिन मेरी रिहाई क्यों हो रही है।
तो उन्होंने कहा कि मैंने आंखें बंद की और भगवान से पूछा तो मुझे जवाब मिला कि भारत छोड़ो आंदोलन जब महात्मा गांधी ने किया था तो अंग्रेजों के लिए किया था, और अब मुझे जेल से बाहर आकर तानाशाही के खिलाफ आंदोलन करना है और देश से भगाना है। लेकिन इसी बीच सबसे बड़ी बात वो कहते हैं कि हम तानाशाही भगाने की बात कर रहे हैं, तानाशाहों को नहीं। कि आज तक पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा हमने यही देखा कि जब तानाशाही बढ़ी तो तानाशाहों को देश से बाहर भगाने का काम जनता ने किया, यानी कि बांग्लादेश का जिक्र भी उन्होंने कर दिया। और उन्होंने कहा कि हम तानाशाहों को नहीं भगाएंगे, लेकिन तानाशाही को भगाकर ही दम लेंगे।
इस तानाशाही का शिकार हर आम आदमी हो रहा है। तानाशाही भारत छोड़ो की आवाज उठानी पड़ेगी गली गली में, मोहल्ले मोहल्ले में। और हम ये नहीं कह रहे तानाशाहों भारत छोड़ो, हम तानाशाहों के खिलाफ नहीं, हम तानाशाहों को भारत नहीं छुड़वाएंगे। हमने कई देशों में ये मॉडल देख लिए। वो क्या करते हैं, कई तानाशाह वो बड़े बड़े आंकड़े दिखाएंगे, देखो हमारी इकोनॉमी इतने मिलियन ट्रिलियन फिलियन पहुंच गई, जीडीपी पीडीपी के आंकड़े इतने बढ़ गए। उसके बाद आंकड़े दिखाते दिखाते सारे विपक्ष के नेताओं को जेल में डाल देते हैं या उनको देश से बाहर भगा देते हैं, विपक्ष के कार्यकर्ताओं को जेल में ठेल देते हैं। और उसके बाद कहते हैं देखो हम तो चुनाव पे चुनाव जीतते जा रहे हैं, हमारी तो जीडीपी भी बढ़ रही है, हमारी तो ट्रिलियन बिलियन चल रहे हैं। लेकिन हकीकत क्या है, वो कई देशों की जनता ने दिखा चुकी है कि भाई हम तो तानाशाहों को बाहर भगा देते हैं, लेकिन हम भारत हैं, हम विवेकानंद की, गांधी की, नानक की जन्मभूमि है, हम बाबा साहब की जन्मभूमि है, हमारे को जरूरत नहीं है किसी तानाशाह को बाहर, बाहर भगाने की, हम तो तानाशाही को बाहर।
मनीष सिसोदिया ने यह भी कहा कि हमसे अक्सर यह पूछा जाता है कि आप आम आदमी पार्टी वाले किस मिट्टी से बने हैं। मैं जेल में था तो मैं अपने कार्यकर्ताओं को, अपने नेताओं को देख रहा था सड़क पर संघर्ष करते हुए। उनके ऊपर भी न जाने कैसे कैसे दबाव बनाए गए होंगे, लेकिन एक भी BJP का कार्यकर्ता या नेता या विधायक टूटा नहीं है। उसने पार्टी छोड़ने का इरादा नहीं किया। वो केजरीवाल के साथ जिस उम्मीद के साथ खड़े थे, उसी उम्मीद और ताकत के साथ वो आज भी खड़े हैं। और इसको लेकर BJP वाले ये भी पूछते हैं कि आखिर किस मिट्टी से बने हैं ये आम आदमी पार्टी के लोग। तो उन्होंने इसके लिए जो बात कही वो बात सबसे अहम है। उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी के लोग उस मिट्टी से बने हैं जिस मिट्टी पर भगत सिंह का पसीना गिरा है, उस मिट्टी से बने हैं जिस मिट्टी पर संघर्ष करके अंबेडकर साहब ने संविधान लिखा है, और इसीलिए हम टूटते नहीं हैं, हम अपनी बातों पर अडिग रहते हैं।
अगर आप मनीष सिसोदिया की सारी बातों को अगर आप उसका सारांश निकालने की कोशिश करेंगे तो बात इतनी सी ही है कि वो बाहर आए और बाहर आने के बाद उन्होंने सबसे बड़ा मुद्दा तानाशाही को बना लिया और अपने भाषण में हर वर्ग को साधने की कोशिश की और साथ ही उन्होंने चार राज्यों के चुनाव के साथ-साथ दिल्ली में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव का भी ऐलान इसी भाषण से अपने कर दिया है। और इस संबोधन में उन्होंने यह भी कह दिया कि आखिर दिल्ली के लोगों के लिए जो सुविधाएं चल रही हैं वो ऐसे ही चलती रहेंगी। उन्होंने जल बोर्ड को लेकर भी यह कहा कि दिल्ली की जो आज हालत है उसके जिम्मेदार केंद्र सरकार है, क्योंकि केंद्र सरकार ने जल बोर्ड का पैसा अभी तक नहीं दिया। जब मैं मंत्री था तब से मैं पैसे की मांग कर रहा हूं, लेकिन अब सत्रह महीने जेल में हो गए, उसके बाद भी केंद्र सरकार पैसे नहीं दे पाई, बल्कि उलूल जुलूल आरोप लगाकर, उलूल जुलूल बातें बताकर फाइल को अटकाने का काम किया और जिसके चलते दिल्ली के नाली और नाले साफ नहीं हो पाए और बाढ़ जैसी स्थिति दिल्ली में बन गई है। मनीष सिसोदिया के इस भाषण को लेकर आप क्या सोचते हैं और आप किस तरह से इस भाषण को समझते हैं, हमें कमेंट करके जरूर बताइए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए।